हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है यह देखी मैं बच्चे की यह नो आठ नो साल के बच्चे की मैं स्वेटर बना रही हूं उलवाजु में तो इसके बारे में मैं अब आपको आगे दिखाऊंगी मेरी तीन कलर्स में स्वेटर है इसमें मेरी कम से कम 400 ग्राम साड़ी 400 ग्राम लग जाएगी नेवी ब्लू वाइट एंड यह यलो तो मैं आगे इसको आपको दिखाती हूं मैंने यह कैसे बनाई यह देखिए अब मैंने इसमें नीचे यह दस साल के बच्चे का स्वेटर है तो इसमें मैंने नीचे डाले ह 100 पंदे 100 पंदे मैं इसमें डालके दोल्टा दो सिद्धे के मैंने यह बॉर्डर बना लिया बॉर्डर बनाकर अब मैं इसको देखी मैंने यह आपको दारिया इसमें डार्क रंग में तो नहीं दिख रही लेकिन इसमें वाइट में आपको दिख रही है यह देखिए मैंन येलो रंग लगाना है तो अभी मैं आपको ये मैंने कैसे डाला है इस डिजाइन को तो मैं वो अभी आपको दिखाती हूँ इसके फंदे गिरगे ये देखिए अब ये यहाँ पर मैंने येलो रंग ये मेरा येलो रंग लगा लिया ये कलर है तो अब इसमें येलो में मैंने शुरू में मैं बताती हूं आपको, मेरी सिद्धी सिद्धी सलाई, चार सलाईया मैं सिद्धी सिद्धी बनाऊंगी, यह बिल्कुल सिद्धी, सिद्धी उल्टी, सिद्धी उल्टी, चार सलाईया, शुरू से, डायक रंग से आपको नहीं दिख रहा, लेकिन अब मैं इसमे मेरी यलो कलर से सिद्धी सिद्धी उल्टी सलाई उल्टी उल्टी फिर दो मतलब दो सलाईया सिद्धी दो सलाईय उल्टी मैं चार सलाईया आपको सिद्धी उल्टी बना कर फिर हमें आगे दिखाती हूँ यह देखिए अब मैंने अब इसमें चार सलाईया अब यह चार सला कोब मैं दो सलाइलाया को अब मैं दो दोल्त माओं का ऊपती सिर्दी सीड़्दी राइट साइड से इल्टा बनाऊंगे राइट साइड से मेरा उल्ट één-व्ल्ट पुरी सेलाई मैंने इल्टी पूल्टि यह देख रही है ये उल्टी-उल्टी, फ्रंट साइड में उल्टी, राइट साइड उल्टे फंदे दगा आगे करके ये पूरी सलाई मेरे को ऐसे ही बनानी है, आगे बना के इसको मैं पूरी दिखाती हूँ, इसकी मेरी उल्टी-उल्टी पूरी सलाई मैंने आगे दगा करके इसको राइट साइड में उल्टा उल्टा बना दिया मैंने इसमें नीचे 100 पंदे डाले थे वा meant बडर से उपपर थे 10 पंदे वर बढ़ा के 110 पंदे मैंने रख लीए रिक ... और इसको मैं बनाती जा रही ... बैक में भी मैंने बने टंघ हो आप ये मेरी पिछले बैक सलाई बैक सलाई में पेहला पंदा मैं ने बतार के अब इन पंदो को मैं इधर से सिद्धा बनाऊंगी ज़िए निचे भी दिखर आपको बीच़ में ये शिद्धा तो इधर पूरी सलाई सिद्धी सिद्धी पूरी सलाई में सिद्धी सिद्धी बनाऊंगे अभी बनाकर पूरी कम्प्लीट करके मैं आपको दिखाती है यह देखिए मेरी सिद्धी सलाई भी शिद्धी सलाई पूर सलाईया मैंने सिद्धी उल्टी बनाई थी और यह दो सलाईया मेरी स्राइट साइड से उल्टी और बैक साइड से सिद्धी सिद्धी बनाईए सलाई मेरी complete होगी यह देखिए छे सलाई यह चे सलाई यह चे सलाई यह ऐसे ही आमने दो राना अब मैं फिर चार सलाई plane बनाऊंगी दो सलाई फिर ऐसे ही यह पूरा pattern मेरा ऐसे ही चलेगा अब मेरी इसमें देखिए इसकी पूरी लंबाई भी मेरी complete होगी है यह मेरी लंबाई इसमें complete जितनी मैंने रखनी थी होगी यह 19 साल के पच्चे की स्वेटर है जैसा मैंने पहले बताया आपको इसमें मैंने नीचे 100 फंदे डाले हैं बार्डर से उपर फिर मैंने 100 फंदे कर लिए अब मेरी लंबाई पूरी होने के बाद अब मैं यहाँ पर कंदे की गटाई शुरू करती हूँ कंदे की गटाई अब हमने चासलाई है जैसे सिद्दी सिद्दी बनानी है तो चार तीन दो एक की गटाई करूँगी दो गटगे तीन और यह चार फंदे मैंने गटाई करनी है 10 पंदे मैं इस साइड से गटाऊंगी और 10 पंदे इधर पिछे साइड से गटा कर और जो ये मेरा पैटर्ण चलेगा चाल सलाई यह सिद्धी दो रूटे सिद्धी तो ये उसी हिसाब से मैं बनाती बनाती अभी आपको गटाई करके फिर मैंने इसका गला पनाना है यू शेप में यू शेप का गला पनाऊंगी तो मैं उस गले की शेप आपको गटाई कैसे करनी है तो मैं पहले कंदे की गटाई पूरी कर लूँ, फिर मैं गले की गटाई करूँगी, तो मैं वो फिर आपको दिख लाउंगी, अब इधर से मैंने चार गटा दी है, इधर से दूसरी साइड से भी चार गटाउंगी, फिर तीन, दोनों साइड से तीन, तीन, फिर दोनों साइ फिर मेन गले की गटाई करूगी यह देखी मेरे कंदे की गटाई पूरी होगी चार तैन दो और एक त्यoubl is दने अधर गटाईह है और यह त्य कंदे मेरे इधर कट करा कंदो की गटाई मेरी अब पूरी होगी अब मैं बीच में गलेखी गटांगे अब यहां मेरे पास 110 थे तो मेरे पास अब यहां पर 110 मैंने इधर गटा दिये 10 इधर गटा दिये तो मेरे पास 90 फंदे रहे गिए 90 में मैंने अब यहां पर मैंने यहां बीच में मैंने यह बना दिये है 50 फंदे बना लिए मैंने फोटी फाइव थे एंचो काफ ऑ्क कोर डिए तो मैंने यहां चालिस हंदे-स साइड में छोड़ दिये और पचास फंदे मैंने इस साइड्मे बना लिए अभी इन फाई फंदो को बना कर हाफ अधे में मैं बापिस दस फंदे अभी या में घटा दोगे एक बारे में एक दो तीन च्यार पाँच छे साथ आठ नो दस दस फंदे मैंने घटा दिये तो मेरे पास 40 फंदे इधर रहे गें और 40 फंदे ही इधर रहे गें दुनों साइड मेरे 40 फंदे रहे गें 10 फंदे बीच के 10 फंदे मैंने घटा दिये अब मैं इस साइड वाले फंदो को में बना दूगी अब ये दस फंदों के बाद अब मेरे सलाई मेने पूरी करके मैं राइट साइड से अब मैं दुबार इधर बाप पिशा गई हूँ अब दूसरी बार मैं अब यहां पाँच एक दो और यह तीन चार और यह पाँच मैंने पाँच फंदे जब इधर मैंने बीच में से दस वटाए थे अब मैंने यहां पाँच फंदे गटा दिये पाँच फंदे गटा के अब मैं इबाकी फंदे मेरे अब 40 फंदों में से 5 गटके 35 फंदे रहेगे 35 में से अब मैं 4, 3, फिर मैं 2 और 1 की गटाई करके 4-3-2 की ओर करके फिर मैं आपको दिखांती जड़ी कहा है चुर्ट यह देक़्िए मेरी गाटाइ पूरी होगी है कंदे की मैंने अब यह लंबाई जितना मुझे गलब चाहिए कंदा उथनी मैं अब इसको बना लेती हो मैं इदर बीच में पहले पांच दस फंदे गटा दिये थे सिद्धे फिर इसके बाद पांच चार तीन दो और एक की गटाई करके अब मेरे को यह यू शेप बनाना है ऐसे ही सेम गटाई मैं ऐसे करूंगी अभी दर से दूसरी साइड से भी मैं पां पिना कर आपको त्यार करके दिखाती है यह देखिया है वह मैंने गले की गटाई करके चाएर कर दीए से आधि है इसमें मैं इक मेरे यां पे नीच यह थे तो मैं ने जैसे आपको पहले बताया मैंने अधूकzonaि ओपwn एंधर क कंदे की साइड्वार tree का दीए 10-10 पंदे दोनों साइड इस इधर भी 10 पंदे मैंने इधर भी गटा कर अब उसके बाद बीच में मैंने हाफ आफ करकर 25-25 पंदे उपर रखे हैं बकियां पर 5-5-4-3-2-1 की गटाई मैंने करके इस साइड में दोनों साइड से यह मेरा गला बन कर त्यार है अब यह देखिए नीचे से यह आपको बनी वह है यह मेरा फ्रंट पार्ट है इस वीडियो में मैं यह फ्रंट पार्टी दिखाऊंगी नेक्स्ट वीडियो में आपको बैक और मैं बजू बना कर वो दोनों दिखाऊंगी मेरे बताने का तरीका मेरे पैटन अगर आपको कुछ भी पसंद आती हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें शेयर करें